श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसी हूँ? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज उनतीस तारीख और साथ ही आज सोमवार का दिन पड़ रहा है, सोमवार की तिथि पड़ रही है। ऐसे में आज सोमवार की शाम केवल एक मुट्ठी काले तिल यहाँ रख देना। दोस्तों, आज सोमवार का दिन है। ऐसे में कहा जाता है कि सोमवार का जो दिन होता है ये देव के देव अधिदेव महादेव को समर्पित होता है। मान्यता है कि सोमवार के दिन देव के देव अधिदेव महादेव की पूजा करने से जीवन के संपूर्ण कष्ट दूर होते हैं, आर्थिक समस्या दूर होती है। ऐसे में तमाम कष्टों से भी छुटकारा प्राप्त होता है। तो ऐसे में प्रिय दर्शकों, आज हम आप लोगों को सोमवार का ही एक छोटा सा दिव्य और अचूक उपाय पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताया हुआ उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, शिव महापुराण कथा का यह उपाय वास्तव में बड़ा ही कारगरी है। अगर एक बार इस उपाय को आप करते हो तो आपकी तमाम जो मनोकामना है वह पूर्ण होंगी, आपको अपने तमाम कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। जो भी आप मांगोगे आपको छप्पड़ फाड़ कर मिलेगा। अगर आपके जीवन में धन से संबंधित कोई समस्या है तो भी इस उपाय को कीजिएगा। अगर आपको पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या फिर आपको किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, कई वर्षों से आपकी कोई मनोकामना है जो पूर्ण नहीं हो पा रही है, कर्ज बहुत ज़्यादा हो चुका है, कर्ज नहीं चुक रहा है, तो एक बार इस उपाय को पूरे विश्वास के साथ कर कर देखिएगा, आपका कर्ज हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा और धीरे धीरे चुकना भी लगेगा, साथ ही पैसे आने भी लगेंगे। दोस्तों, ऐसे में ये जो उपाय है, ये उपाय मनुष्य के दुर्भाग्य को दूर करता है और उसकी किस्मत को चमका देता है। तो ऐसे में ये उपाय वास्तव में बड़ा ही कारगरी है। तो प्रिय बंधुओं, प्रिय श्रोताओं, किस प्रकार से, किस तरह से इस दिव्य और अचूक उपाय को करना है, वे संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में इस चैनल के माध्यम से बताएंगे। आप सभी अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, साथ ही हो सके तो अपने मित्र बंधुओं तक अवश्य शेयर कर दीजिएगा ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। साथ ही दोस्तों, हो सके तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव पांच बार अपने हृदय से अवश्य लिखिएगा ताकि आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो सके, भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त हो सके। ऐसे में दोस्तों, एक मुट्ठी काले तिल। दोस्तों, कहा जाता है कि सोमवार के दिन काले तिलों का काफ़ी विशेष महत्व होता है और साथ ही काले तिलों से जुड़ा उपाय को करने से भी तमाम कष्ट दूर होते हैं, भगवान शिव भी प्रसन्न होते हैं। ऐसे में दोस्तों, आज सोमवार के दिन आप इस उपाय को किसी भी समय कर सकते हैं और किसी भी सोमवार को भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको दोस्तों केवल सोमवार के दिन आपको एक मुट्ठी काले तिल लेने हैं और एक मुट्ठी आप लोगों को जो लेने हैं। एक मुट्ठी काले तिल, एक मुट्ठी जो लेकर आप लोगों को किसी भी शिव मंदिर में जाना है या फिर अपने आपके घर में भगवान शिव की प्रतिमा है तो उनके सामने आपको अर्पित करने हैं। और उसके बाद में आप लोगों को एक दीपक भगवान शिव की अगर मंदिर में जा रहे हैं तो उनके चौखट पे जलाना है, अगर आप अपने घर के पूजा स्थल पर ही हैं तो वहाँ पर आप लोगों को एक देसी घी का दीपक जला देना है। दोस्तों, कहा जाता है कि ऐसा करना शुभ माना जाता है और काले तिल और जौ का ये उपाय वास्तव में आपके जीवन के तमाम कष्टों को दूर कर देता है, आर्थिक समस्या को दूर कर देता है, आपकी जो भी मनोकामना होती है उसे पूर्ण करता है और आपके ऊपर जो कर्ज का भार होता है उसे धीरे धीरे समाप्त करता है। तो ऐसे में वास्तव में ये जो उपाय है बहुत ही कारगर उपाय है। पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताए हुआ दिव्य और अचूक उपाय वास्तव में आप लोगों को आपके हर कार्य में प्रगति दिलाएगा, हर कार्य में आपको सफलता दिलाएगा। ऐसे में दोस्तों इस कार्य को आप विश्वास के साथ कीजिएगा और हम ये सब उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा या उपाय पसंद आया होगा। एक बार पूरे विश्वास के साथ कीजिएगा, सफलता आपके कदम चूमेगी। तो दर्शकों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।